जी नमस्कार मैं महेश वर्मा रामदा सरून कुमार एंड संस राजस्थान भवन मौू यह हमारा एड्रेस है देश का आम बजट फेस हुआ है जी उसमें सोने की कश्टम डियूती हठाई गई है इसे जो जो जोलरी खेदने वालोग है या जोलरी मार्केट में क्या बदला देखें यह बहुत बड़ा चेंजेज इस बार के बजट में आया है और गौर्मेंट ने इस बार जनता को अपने तरफ से जैसे भी खुश करने की कोशिश पूरी तरीके से उन्हों ने की है और ही बाद जोलरी सेक्टर की तो जोलरी सेक्टर में गौर्मेंट ने 12% कस्टम देखने को मिला जिससे कस्टमर के डिमांड भी बढ़े हैं और लोगों की इंक्वाइरिया बढ़नी शुरू हो गई है कि अभी जो रेट चिंजेज हुए है यह क्या आगे भी कंटिन्यू ऐसे रेट में गिरावट कंटिन्यू रहेगी या आगे जाकर के जो है वापस से भा देखने को मिला जिसमें की भाव 75,000 रुपए सोने का जो रेट चल रहा था उसमें जो है रेट 75,000 से 3-4,000 रुपए जो है भाव जो है टाउन हुआ और जैसे ही इस तरीके की जो है उतार देखने को मिली मार्केट के अंदर कस्टमर के अंदर जो है इंक्वाइरिया कि आगे यह चीज क्या रुजहान दिखाएगी तो इसको हम अभी प्रेडिक्ट नहीं कर सकते हैं कि अभी कल बजट पेश हुआ है और अभी मार्केट का यह सिनेरियो है आगे इसके इस विशे को आगे के लिए हम लोग छोड़ते हैं मतला हम यह जाना चाहते हैं कस्टम ड इंदर आती है तो उस पर कुछ ड्यूटी लगते हैं कुछ गवर्मेंट के टैक्सेज लगते हैं तो इंडायरेक्ली वह कस्टमर को ही पे करना पड़ता है अब जैसे अगर 12% से 6% यह बहुत बड़ा ग्राफ डाउन किया है को गवर्मेंट ने तो इससे अन्रिलेटेवल क अहीं न कहीं तो कस्टमर को लाफ जरूर पहुचेगा तो यह अब अगर कस्टमर आप कहाता है तो जो कम हुई दरे हैं उसका फाइदा में बिलकुल कम हुई दरे तो समझे दिजिए कि कस्टमर बजट पेस होते ही हमारे सेक्टर में जो है रेट का बहुत जो है अच्छा परिवर्तन देखने को मिला और बहुत से लोगों का जो है अभी आगे आने वाले समयों में दिवाली है और दशेरा है आने शादिया शादियों का भी महौल आने वाला है तो इस टाइम पे जो है लोगों के अंदर रहता है कि हमें कुछ अपने लिए खरदारी करनी है हमार झाल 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 झाल